हो ही नहीं सकता कि किसी भी वासना का परिणाम अच्छा हो जाए। सहमति से लड़का और लड़की मिलकर के कोई गलत काम कर रहे हैं, किसी को पता नहीं है। आपके किसी काम से दूसरे को सुख पहुंचता है, उसे वास्तविक अर्थ में आनंद की अनुभूति होती है, उसके दुख दूर होते हैं, उसका सम्मान बढ़ता है, तो वह धर्म है। इसी बात का आश्रय लेकर के एक युवक मुझसे पूछता है, गुरुजी आप इतना ज़्यादा ब्रह्मचर्य की बात करते हो, लड़के लड़की आपस में संबंध न बनाएं इस विषय में बात करते हो, ये अधर्म कैसे हुआ? उस लड़की को भी सुख मिल रहा है, वो अपनी मर्जी से आई है, हमें भी सुख मिल रहा है, हम एकांत में इस कार्य को कर रहे हैं, इसमें अधर्म कहाँ से आ गया, किसको पीड़ा हो गई है? दरअसल जब हम गहरा सोचते नहीं, गहरा देखते नहीं, तो फिर इस तरह के ख्यालात दिमाग में आते हैं। मैंने उस बच्चे से पूछा कि आपकी बहन अगर कोई है, उसे एकांत में ले जा करके कोई इस तरह का सुख दे तो फिर आपको कैसा लगेगा? आप बड़े हो जाएं, आपकी बेटी हो जाए, आपकी बेटी को कोई एकांत में ले जाकर इस तरह का सुख दे तो आपको कैसा लगेगा? बच्चे को यह बात असहज महसूस हो रही थी, क्योंकि सीधा सीधा कड़वा लगने वाला प्रश्न था। जो प्रश्न हम दूसरे की बहन बेटी के लिए कर रहे हैं, वही यदि हम पर आकर टिक जाता है तो बुरा लगता है। जाहिर सी बात है, यदि आपको सुनने में बुरा लग रहा है, यदि ऐसा हो तो कितना बुरा लगेगा। यदि उन चीज़ों का पता लग जाए तो समाज में आपकी प्रतिष्ठा का क्या हाल होगा, बाहर आपको क्या-क्या चीज़ें सुनने को मिलेंगी, आपकी इज्जत जाएगी, सम्मान जाएगा, चैन जाएगा। आपकी बेटी तो सुख का अनुभव ले रही है, वो लड़का तो सुख का अनुभव ले रहा है, पूरा परिवार तो दुख की तरफ चला गया। तो यह अधर्म हो गया या नहीं हो गया? दूसरी बात, आपकी बेटी, आपकी बहन यदि सही रास्ते पर चल रही थी तो कल आपका नाम रोशन कर सकती थी, आगे जिस परिवार में बहू बनकर जाती उस घर का नाम रोशन कर सकती थी। लेकिन वासना की दलदल में पड़ करके वह पढ़ाई लायक नहीं रही। आज इस लड़के के साथ जाने को तैयार तो कल उस लड़के के साथ जाने को तैयार। इत्तफाकन जैसे कैसे आपने उसकी शादी कर भी दी तो क्या उसका जीवन बेहतर रहेगा? नहीं रहेगा। उसकी तरफ से आपका मन तकलीफ में रहेगा, दुख में रहेगा। जब भी देखेंगे तकलीफ में रहेगा, दुख में रहेगा। भले ही अपने कृत्यों की सजा उसने पाई है, लेकिन फिर भी तकलीफ आपको भी होगी। क्या यह दुख नहीं है?
आप खुद जीवन में आगे बढ़ रहे थे, लेकिन किसी लड़की के चक्कर में पड़ गए, दिमाग में वही चलती है, आपकी याददाश्त खोने लग गई, क्योंकि आपका कंसंट्रेशन लेवल जो है वो बिल्कुल ज़ीरो हो गया है, एकाग्रता भंग हो गई है, पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता, आपकी तरक्की कहीं पीछे चली गई, आपकी पीढ़ियों तक इसका प्रभाव पड़ेगा। क्या यह अपराध नहीं है जो आप स्वयं के साथ कर रहे हो? यह शरीर आपका साधन है। आप अगर किसी दूसरे के साथ में बुरा कर रहे हो यह पाप है, लेकिन अपने शरीर के साथ में खुद के बुरा कर रहे हो, क्योंकि यह शरीर आपके लिए बहुत कुछ करता है। यदि आप इसके साथ बुरा कर रहे हो तो क्या यह पाप नहीं है? आप किसी लड़की के साथ में लग करके पूरी रात जागते हो, नींद खराब आपने कर ली है, सुबह देर से उठते हो, रूटीन को खराब कर लिया है, पढ़ाई लिखाई के समय में अपने दिमाग को व्यथित कर लिया है, कई प्रकार के रोग लग गए हैं, उन रोगों से शरीर क्षीण हो गया है, कुछ रूटीन खराब होने से, कुछ जागने से और कुछ उन गुप्त रोगों की वजह से आपका शरीर बिल्कुल खराब हो गया है। क्या यह खुद के साथ अन्याय या खुद के साथ की गई हिंसा नहीं है, जबरदस्ती नहीं है, बुरा नहीं है? और अगर ये बुरा है तो निश्चित तौर पर यह अधर्म है। इस बात को समझ लेना चाहिए कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि किसी भी वासना का परिणाम अच्छा हो जाए। चाहे आप ज़्यादा खा रहे हैं, एक्सेस में खा रहे हैं, या ज़्यादा स्वाद के चक्कर में गलत चीज़ों को खा रहे हैं, या गलत चीज़ों को देख रहे हैं, गलत बातों को सुन रहे हैं, किसी भी प्रकार का व्यसन या वासना आपको उठ रही है, उसका परिणाम दुख ही होगा, तकलीफ ही होगी। वो तकलीफ आपको भी होगी और दूसरों को भी। आप सिगरेट पी रहे हैं, हुक्का पी रहे हैं, बीड़ी पी रहे हैं, खुद को तकलीफ है, लेकिन बराबर में बैठा हुआ पैसिव स्मोकर है, उसको भी तकलीफ है। यानी खुद को भी तकलीफ दे रहे हैं, बराबर में बैठे हुए व्यक्ति को भी तकलीफ दे रहे हैं, एनवायरनमेंट को ख़राब कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि केवल आप आपको ही एक गलत काम का परिणाम भुगतना पड़ता है। जब हम बुरा काम कर रहे होते हैं तो उसका प्रभाव पूरे समाज पर पड़ता है, उस पर भी पड़ता है जो बुरा काम नहीं कर रहा। तो ऐसा काम जो कि हम अपने लिए बुरा कर रहे हैं और केवल अपने लिए सोच रहे हैं, नहीं, वह दूसरों के लिए भी बुरा हो रहा है, प्रकृति के लिए बुरा हो रहा है। जब तक हम अपनी सोच को व्यापक नहीं बनाएंगे तब तक कैसा ब्रह्मचर्य है भाई? ब्रह्मचारी की सोच तो बहुत व्यापक हो जानी चाहिए। जब तक आप अपने चिंतन को गहरा नहीं बनाएंगे तब तक आपको एक बुरी चीज़ की हानियों का पता ही नहीं चलेगा, और जब तक उसकी हानियों का, उसके नुकसान का पता नहीं चलेगा तब तक आप उससे बहुत गहराई से नहीं बच सकते हैं। इस बात का ख्याल रखें और अपने दिमाग से इस बात को निकाल दें कि आप सहमति से लड़का और लड़की मिलकर के कोई गलत काम कर रहे हैं, किसी को पता नहीं है, बस आपको आनंद की अनुभूति हो रही है, तो इसमें कुछ बुराई नहीं है। जो शरीर बर्बाद होगा, जो आपका भविष्य बर्बाद होगा, वो तो बात अलग। धार्मिक दृष्टि से भी यह बुरा है, सामाजिक दृष्टि से भी यह बुरा, मर्यादा की दृष्टि से भी यह बुरा है, अब आपके परिवार के मान सम्मान और इज्जत के लिए भी यह बुरा है। हर प्रकार से जो चीज़ बुरी ही बुरी हो उसको आप किस प्रकार से जस्टिफाई कर सकते हैं? और अगर कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर यह मनोविक्षिप्तता है, आपके दिमाग की कमी है। इन चीज़ों से बाहर आ जाओ, इसी में कल्याण है।
हरिओम, हरे कृष्ण।